नमस्कार आप देख रहे हैं सुराज मीडिया नेटवर्क और मैं हूँ आपके साथ प्रीड़ना नागवनशी अर्जित सिंग को कौन नहीं जानता अर्जित सिंग के गानों के हर कोई फैन है साथी देश में उनके गानों को बहुत ज़्यादा सराहना भी मिली हुए है कि सिंगिंग के साथ साथ उनकी सिंप्लिसीटी को भी काफी ज़्यादा पसंद करते हैं साथी देखा ये भी गया है कि अर्जित सिंग हमेशा कॉंट्रिवर्शिस से दूर रहते हैं लेकिन हाली में एक कॉंसर्ट के दौरान अर्जित सिंग ने कुछ ऐसी बात कह दी है कि वो चर्चाओं में आ चुके है। कॉंसेट के दोरान अरजित सिंग ने कुछ एहम सवाल खड़े किये हैं, जिनमें उन्होंने ये कहा है भारत में पाकिस्तानी गानों के प्रतिबन आखिर क्यों लगे हैं। साथी उन्होंने ये कहा है कि आतिफस्तलम उनके पसंदिदा सिंगरों में से एक हैं, वो आतिफस्तलम को काफी ज्यादा पसंद भी करते हैं। लेकिन कुछ सालों से आतिफस्तलम के गाने बॉलिवूड में या फिर हमारी इंडस्ट्री में देखे नहीं गए हैं, जिसके वज़े से वो बेहत जादा निराश है। साथी उन्होंने ये भी कहा है कि दोनों देशों के बीच में भले ही कोई मुद्भीट जरूर है लेकिन हम सिंगिंग से या फिर टैलेंट से रिलिटेट शेत्रों में इनमें प्रतिबंद नहीं लगा सकते। साथी उन्होंने ये भी गुजारिश की है कि आने वाले समय में हमें पाकिस्तान के सिंगरों के गाने भी जल्द ही सुनने को मिले। ऐसा उन्होंने गुजारिश करते हुए सरकार से ये भी कहा है कि वो चाहते हैं कि पाकिस्तानी सिंगर जल्द ही भारत में अपने गाने र के दिल खोल कर प्यार दिया है और ये गाने आज भी लोगों के जुबान पर मौझे थी तो अरजित सिंग के उठाए गए इन सवालों पर आपका क्या कहना है हमें कमिंट बॉक्स में जरूर बताएं साथ ही अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें शे झाल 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 झाल